बोपाल में आजकल प्रदर्शना का दोर चल रहा है एसे में लोगडाउन के नियमों का भी खूब मज़ा कुड़ाय जा रहा है इसी को देखती हुए बोपाल पुलिस ने पुर्वो मुख्य मंत्री दिग्विजे सी सहित आरित मसूद और भाजपा विदायत करस्टना गोर बोपाल में कॉंग्रेस से लेकर भाजपा तक ने कई जगों पर प्रदर्शन किये हैं ऐसे में लागडाउन के नियम का खूब माख़ो लोडाया जा रहा है बोपाल पुलिस ने पूरू मुख्य मंत्री दिग्विजे सीयं के खिलाफ टीटी नगर पुलिस थाने में फायर दर्ज की है दिग्विजे सीयं पर 11 दिन में यह दूसरा केस दर्ज किया गया है इससे पहले 14 जुन को मुख्य मंत्री शिवरासी चोहान का एडिट वीडियो शेयर किये जाने पर एफायर दर्ज की गई थी बूधवार को कॉंग्रेस विधायक आरिफ मसूद और भाजपा विधायक क्रशना गोर पर भी MP नगर पुलिस थाने में केस दर्ज किया गया है उनके साथ उनके कई समर्थों को पर भी एफायर दर्ज की गई है आपको बता दे कि पूरू मुख्य मंत्री दिग्विजे सीयं ने बुधवार को करीब देड़ सो कारी करताओं के साथ पेट करताओं के साथ प्रूम पर भी MP